Hello students, welcome to my YouTube channel. आज की डेट है 4 February एंड आज के The Hindu newspaper को हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। The Hindu newspaper को आज के डिस्कस करें उससे पहले कुछ चीज़ें आपको बता दूं। Telegram पे आप मुझसे कनेक्ट कर सकते हैं, pdf आपको इस लेक्चर की Telegram चैनल पे मिल जाएगी। उसके अलावा जो भी फीडबैक या क्वेरी हो आपकी वो आप मुझे इस मेल आईडी पे भेज सकते हैं। Twitter पे भी आप मुझसे कनेक्ट कर सकते हैं, Mayuri Bhagwani नाम से मैं आपको मिल जाऊंगी। इन सभी की लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। ओके, आगे बात करते हैं, सिर्फ 123 डेज बचे हैं Prelims में। सो आपने जो भी तैयारी अभी तक करी है उन सभी को कंसोलिडेट करना शुरू करो, मेंस के जो सब्जेक्ट्स हैं उनको कंसोलिडेट करना शुरू करो और अब धीरे धीरे Prelims एक्सक्लूसिव तैयारी की तरफ बढ़ना शुरू कर दो। ओके, आगे बात करते हैं आज के टॉपिक्स। GS 1 में we have nothing for today. GS 2 में हम इंटरनेशनल रिलेशन में से देखेंगे Indian diplomats boycott Beijing Olympics, क्या है ये। पॉलिटी में वीटो पावर और जॉब कोटा फॉर लोकल्स, ये टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे। GS 3 में साइंस एंड टेक में देखेंगे चंद्रयान 3 के बारे में। इसके अलावा यहाँ पे देखेंगे इकोनॉमी में एक टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट पेज जो आता है The Hindu के ई पेपर वाले वर्जन में, उसमें एक आर्टिकल आया है labour income and consumption expenditure, इसके बारे में देखेंगे कि budget में क्या इसके रिगार्डिंग प्रोविजन है। और GS 4 में आज से हम एथिक्स डोज शुरू कर रहे हैं, जिसमें कि हम एथिक्स पेपर जो है हमारा GS 4 जो पेपर है उसमें जो सिलेबस है उसमें जितनी भी टर्मिनोलॉजीज है मैं कोशिश करूंगी कि ये सारी टर्मिनोलॉजीज आपको कवर करवा दूं। और जब भी आपने देखा होगा किसी भी टॉपर से या किसी भी स्ट्रेटजी को सुना होगा GS 4 paper के लिए, तो सबसे पहली चीज़ जो सब लोग कहते हैं वो ये कि जितनी भी टर्मिनोलॉजीज सिलेबस में मेंशन है उनकी डेफिनेशन और उनके एग्जाम्पल्स कम से कम आपको पता होने चाहिए। तो इस एक्सरसाइज से हम शुरू करेंगे, कोशिश करेंगे इंटरैक्टिव रहे और आपको इससे फायदा मिलता रहे। ओके, तो आज के हम पहले आर्टिकल से शुरू करते हैं। तो आज का हमारा पहला आर्टिकल है Indian diplomats to boycott Beijing games. अब हो क्या रहा है, देखो विंटर ओलंपिक्स, विंटर ओलंपिक्स शुरू हुए हैं आज से ही, 4 February से 20 February तक रहेंगे ये विंटर ओलंपिक्स। कहाँ पे ऑर्गेनाइज किए गए हैं? बीजिंग यानी कि चाइना की कैपिटल में ऑर्गेनाइज किए गए हैं। ठीक है, अब हुआ क्या, देखो पीछे जाते हैं, पूरी कहानी समझते हैं। गालवान वैली का क्लैश हुआ था, ठीक है, लद्दाख में है गालवान वैली, उसमें उस टाइम पे क्लैश हुआ था। कब हुआ था ये? लगभग 2020 की बात है जब ये शुरू हुआ था गालवान वैली का क्लैश, और लगभग एक साल तक चला। इसमें काफ़ी दोनों साइड्स ने, दोनों साइड्स का काफ़ी कुछ यहाँ पे नुकसान भी हुआ। यहाँ पे चाइना बेसिकली क्लेम करना चाह रहा था लद्दाख की हमारी टेरिटरी को। अब ऐसे में इंडिया को डिफेंड तो करना ही था। इन सब चक्करों में क्या हुआ कि इंडिया के भी 20 जवानों की डेथ हुई यहाँ पे, जिसको इंडिया ने पूरी तरह से रिकॉग्नाइज किया, इंडियन गवर्नमेंट ने रिकॉग्नाइज किया, इंटरनेशनल मीडिया में ओपनली एक्सेप्ट किया। लेकिन चाइना अपने ही जवानों की डेथ को रिकॉग्नाइज करने से चूक जाता है, मना कर देता है कि हमारे यहाँ तो किसी की भी डेथ नहीं हुई। ठीक है, तो अभी कुछ रिपोर्ट भी आई थी जिसमें पता चला कि 20 सोल्जर्स जो थे चाइना से भी, वो भी यहाँ पे मारे गए थे। एक रिवर में डूब कर इनकी डेथ हो गई थी जब ये चाइना के जो सोल्जर्स थे हमारे इंडिया के सोल्जर्स से भिड़ गए, तब इंडियन सोल्जर्स ने इनको लथेड़ दिया था, ठीक है। ऐसे बहुत सारे चाइनीज सोल्जर्स की भी डेथ हुई थी, लेकिन चाइना इसको एक्सेप्ट नहीं करता। ओके, हाँ, इंडिया का ये एक आप समझ सकते हो ये अच्छी चीज़ जो इंडिया अपने सोल्जर्स को पूरी तरह से रिकग्निशन देता है, चाहे फिर वो कैसे भी हो, ठीक है। जैसे हमारे यहाँ पे इंडियन सोल्जर्स शहीद हो गए तो इसको हमने प्राउडली एक्सेप्ट किया। अब इसके आगे क्या कहानी बढ़ी, इसके बाद यहाँ पे डी एस्केलेशन हुआ, ठीक है। काफ़ी टाइम से ये प्रॉब्लम्स चल रही थी यहाँ पे, तो डी एस्केलेशन हुआ। और यहाँ पे डी एस्केलेशन कैसे हुआ, नेगोशिएशन हुआ इंडिया और चाइना की आर्मीज के बीच में, और दोनों ने ये डिसाइड किया कि चलो ठीक है अब हम ये जो क्लैश है इसको रोकेंगे, ठीक है। वैसे भी शुरू तो चाइना की साइड से ही हुआ था, हम तो चुपचाप ही बैठे थे, लेकिन दोनों की साइड्स ने ये डिसाइड किया कि चलो अब हम इसको रोकेंगे, अब हमको ये क्लैश नहीं बढ़ाना आगे, ठीक है। तो गालवान जो वैली का क्लैश था वो यहाँ पे रुक गया। इसके बाद चाइना में ये बीजिंग विंटर ओलंपिक्स शुरू हुए, ठीक है, शुरू होने की बातचीत हुई, अनाउंस हुए, ये सब चीज़ें हुई। ऐसे में कई सारी कंट्रीज ऐसी थी जिसने कि ये बीजिंग ओलंपिक्स को डिप्लोमेटिकली बायकॉट किया, ठीक है। अब ये जो कंट्रीज थी इसमें कौन-कौन है, देखो इसमें यहाँ पे बताती हूँ मैं आपको। देखो यहाँ पे US, UK, Canada, Austria, Australia, Germany, Latvia, Lithuania, Estonia, Belgium, Netherlands, Denmark, Czech Republic, ये सब जो कंट्रीज थी इन सभी ने यहाँ पे मना कर दिया कि हम यहाँ पे डिप्लोमेटिकली पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, डिप्लोमेटिक बॉयकॉट करेंगे इस चाइनीज विंटर ओलंपिक्स का। क्यों करेंगे ऐसा? तो इन सभी कंट्रीज ने बोला कि यहाँ पे ह्यूमन राइट्स का बहुत वायलेशन होता है, चाइना में ह्यूमन राइट्स का बहुत वायलेशन होता है। उइघुर मुस्लिम्स को आप देख लो, हांगकांग को आप देख लो, ताइवान को आप देख लो, यहाँ सभी जगह पे ह्यूमन राइट्स का बहुत वायलेशन होता है। अरे इतनी दूर तो छोड़ो, जाने की ज़रूरत ही नहीं है। गालवान वैली में जो इनके जवान मर गए, जो इनके जवानों की यहाँ पे डेथ हो गई, उनको तक रिकॉग्नाइज नहीं किया गवर्नमेंट ने, तो फिर दूसरों की ह्यूमन राइट्स की तो क्या ही बात करनी, ठीक है। तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें ह्यूमन राइट्स के लिए ये सभी कंट्रीज ने बोला कि हम डिप्लोमेटिकली बॉयकॉट करेंगे। ऑस्ट्रिया और स्वीडन ने भी बोला कि हम बॉयकॉट करेंगे कोविड प्रोटोकॉल्स को देखते हुए। अब ये सब हुआ, उसके बाद चाइना ने क्या कहा, चाइना ने कहा कि ये सारी जो कंट्रीज हैं यूएस, यूके, कनाडा, ये सब जो हैं पॉलिटिसाइज कर रही हैं एक स्पोर्ट को, एक स्पोर्ट्स इवेंट को पॉलिटिसाइज कर रही हैं, जो कि बहुत गलत है। स्पोर्ट्स जो है ये दूरियां मिटाने के लिए काम आता है, ये स्पोर्ट्स जो है इंटरनेशनल यूनिटी के लिए काम आता है, और ऐसे में यूएस यूके मिलके पॉलिटिसाइज कर रही हैं स्पोर्ट्स को, एक ओलंपिक्स जैसे इवेंट को, ये कह रहा था चाइना, ठीक है, समझ गए। अब देखो अब चाइना ने क्या किया है, चाइना ने अपने जो टॉर्च बियरिंग एक सेरेमनी होती है ओलंपिक्स के पहले, ठीक है, टॉर्च बियरिंग सेरेमनी होती है, इसमें क्या होता है टॉर्च बियरिंग सेरेमनी में जो भी चाइना के जो भी मेजर लोग रहेंगे, जिनको भी चाइनीज गवर्नमेंट उस टॉर्च बियरर के फॉर्म में रिप्रेजेंट करना चाहे, चाइना को वो पर्सन रिप्रेजेंट करेगा उस ओलंपिक्स में, उनको यहाँ पे दौड़ाते हैं, एक तरह की एक सेरेमनी होती है, ठीक है।
तो ऐसे में चाइना ने क्या किया, चाइना ने इस पर्सन को यहाँ पे टॉर्च बियरर अपना सिलेक्ट किया। अब ये कौन है? ये गालवान वैली के टाइम पे जो क्लैश हुआ था लद्दाख में इंडिया और चाइना के बीच में, उसमें एक कमांडर थे, ठीक है, ये पर्सन उसमें कमांडर थे, ये घायल भी हुए थे और ये उसमें, अ, प्रेजेंट भी थे उस क्लैश में, और इनको बाद में ऑनररी यहाँ पे अवार्ड भी दिया गया था चाइनीज गवर्नमेंट के द्वारा। तो बेसिकली इनको दौड़ाने का एक स्ट्रैटेजिक, आप देखो स्ट्रैटेजिक इंपॉर्टेंस है, आप ऐसे ही नहीं समझ सकते कि ये इनको दौड़ा दिया कौन सी बड़ी बात हो गई, स्ट्रैटेजिक इंपॉर्टेंस है इसके पीछे। यहाँ पे चाइना ये पोर्ट्रे करना चाह रहा है कि देखो गालवान वैली में ये पर्सन है जिसने इन-, चाइ-, अ, चाइना को रिप्रेजेंट किया था, तो इसका मतलब गालवान वैली पे हम आज भी क्लेम करते हैं। दूसरी चीज, इंडिया के अगेंस्ट यहाँ पे एक इंडिया के अगेंस्ट माहौल बनाने की कोशिश कर रहा है चाइना, ये दिखाने की सहानुभूति भ-, बटोरने की कोशिश कर रहा है कि देखो ये पर्सन को, अ, इंडिया वालों ने, अ, यहाँ पे लथेड़ा था, बहुत धोया था, और उसके बाद आज, आज ये हमारे चाइना को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये अपनी मदरलैंड के लिए खड़ा है। तो बेसिकली इंडिया के अगेंस्ट एक नोशन क्रिएट करना चाह रहा है चाइना, जबकि चाइना ने अपने खुद के जो लोग, उनके खुद के लोग जो मर गए उनके बारे में कोई यहाँ पे रिकग्निशन नहीं दिया, ठीक है, बाहर बाहर से रिपोर्ट्स आ रही हैं, लेकिन यहाँ पे वो इस चीज़ को पॉलिटिसाइज कर रहे हैं। गालवान वैली क्लैश जो कि दो लोगों का, दो कंट्रीज का एक इंटरनल मैटर है, ठीक है, दो कंट्रीज के बीच का मैटर है ना, बायलैटरल मैटर है ये, जिसमें ये इंडिया की टेरिटरी है, क्लेम तुम कर रहे हो, चाइना क्लेम कर रहा है, लेकिन चाइना ने इसको ओलंपिक्स में रिप्रेजेंट करवा के ये दिखाया है कि नहीं ये तो इंटरनेशनल चीज़ है और हम इसके ऊपर क्लेम रखेंगे अपना, ठीक है। एक तरफ तुम नेगोशिएशन कर रहे हो, डी एस्केलेशन की बात कर रहे हो, और दूसरी तरफ तुम इसको पॉलिटिसाइज कर रहे हो इस मैटर को, तो ये तो गलत चीज़ है, ठीक है। वही चीज़ें को अब ये समझना, चाइना पहले क्या बोल रहा था कि यूएस यूके जो है ये पॉलिटिसाइज कर रहे हैं स्पोर्ट को, और अब चाइना क्या कर रहा है, पॉलिटिसाइज ही तो कर रहा है स्पोर्ट्स को। तो इसको कहते हैं हम हिपोक्रेसी, ठीक है, हिपोक्रेसी। अब हम पढ़ते हैं ना एथिक्स में इंटीग्रिटी के बारे में, इंटीग्रिटी, ठीक है, इंटीग्रिटी का मतलब क्या होता है, वही करना जो आप बोलते हो, जो आप दुनिया में प्रीच करते हो वही आप एक्चुअल में करते भी हो। लेकिन हिपोक्रेसी का मतलब क्या होता है, हाथी के दांत दिखाने के और, और खाने के और, ठीक है। तो हिपोक्रेसी का मतलब आप कहते कुछ और हो और करते कुछ और हो। जब यूएस यूके ने डिप्लोमेटिकली बॉयकॉट किया आपको ह्यूमन राइट्स के फॉर्म में, ह्यूमन राइट्स के लिए, तब आपने बोला पॉलिटिसाइज कर रहे हो स्पोर्ट को, और जब आप खुद गालवान वैली को के इशू को उठा के ला रहे हो चाइना के ये ओलंपिक्स में, तब आप इसको पॉलिटिसाइज नहीं कर रहे हो। तो इसीलिए अब फाइनली इंडिया ने बोला कि हम इसको सपोर्ट नहीं करते, हम इसको डिप्लोमेटिकली बॉयकॉट करते हैं। और इंडिया की आप यहाँ पे देखो बड़प्पन देखो इंडिया का, पहले जब चाइना, जब ये सारी कंट्रीज जो थी यूएस यूके वाली जो कंट्रीज जब, अ, इसको डिप्लोमेटिकली बैन कर रही थी, बॉयकॉट कर रही थी, उस टाइम पे इंडिया जो था इंडिया चाइना के फेवर में खड़ा था, सपोर्ट में खड़ा था कि नहीं ये स्पोर्ट है, इसका ऐसा नहीं करना चाहिए हमको, स्पोर्ट को स्पोर्ट की तरह खेलते हैं, ये सब चीज़ें नहीं करते हैं, ठीक है। तब इंडिया रशिया के साथ चाइना के सपोर्ट में खड़ा था। आज इंडिया के अगेंस्ट यहाँ पे इन्होंने ऐसी चालें चली हैं सो दैट इंडिया को भी अब समझ में आ गया कि भैया ये तो है ही ऐसे और ये लोग बिल्कुल सही कर रहे हैं, यूएस यूके वाले बिल्कुल सही कर रहे हैं। तो ये मैंने आपको पूरी स्टोरी समझाई। अब यहाँ पे डिप्लोमेटिक बैन का क्या मतलब है, विंटर ओलंपिक्स का क्या मतलब है, इसको समझेंगे। उसके पहले एक चीज़ और मैं बता दूं कि डिप्लोमेटिक बैन और एथलीट बैन में डिफरेंस है। एथलीट हमारा एक एथलीट जाएगा इंडिया से, आरिफ खान नाम है इनका, ये स्कायर हैं, एथलीट हैं, ठीक है, और ये यहाँ से इंडिया को रिप्रेजेंट करेंगे। सिर्फ एक एथलीट हमारा यहाँ पे जा रहा है, कहाँ पे, चाइना के ये जो विंटर ओलंपिक्स है उसमें। अब देखो यहाँ पे विंटर ओलंपिक्स है क्या, ये एक प्रीमियर कंपटीशन होता है स्पोर्ट्स का जो आइस या स्नो पे कहला जा, खेला जाता है। इसमें आइस स्केटिंग हो गया, आइस हॉकी हो गया, ये सब गेम्स होते हैं। हर चार साल में खेला जाता है, पूरे वर्ल्ड से पार्टिसिपेंट्स आते हैं। पहला विंटर ओलंपिक्स 1924 में फ्रांस में खेला गया था, ठीक है। इस ईयर का जो ओलंपिक्स है वो खेला जाने वाला है बीजिंग में चार से बीस फरवरी के बीच में। इंडिया ने कभी भी डिप्लोमेटिक बैन नहीं किया है, किसी भी तरह का बॉयकॉट नहीं किया है ओलंपिक्स का। ये पहला हमारा डिप्लोमेटिक यहाँ पे बॉयकॉट होगा विंटर ओलंपिक्स का। 1964 से हम विंटर ओलंपिक्स में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। अब डिप्लोमेटिक बॉयकॉट का मतलब क्या है? देखो, डिप्लोमेटिक बॉयकॉट का मतलब है कि कोई भी गवर्नमेंट ऑफिशियल प्रेजेंट नहीं होगा विंटर ओलंपिक्स में। तो बीजिंग में होने वाले विंटर ओलंपिक्स में कोई भी गवर्नमेंट ऑफिशियल, कोई भी डिप्लोमेट इंडिया से प्रेजेंट नहीं होगा। ओके, दूसरी चीज ये कि यहाँ पे ये इंडिया है, ठीक है। दूसरी चीज ये कि यहाँ पे कंप्लीट बॉयकॉट नहीं है ये, ठीक है, ये सिर्फ डिप्लोमेटिक बॉयकॉट है। अगर कंप्लीट बॉयकॉट होता है इसका मतलब कि कोई एथलीट भी नहीं जाएगा यहाँ, लेकिन हमारा एक एथलीट तो वहाँ पे पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो यहाँ पे एथलीट बॉयकॉट नहीं है। ज्यादा इंटेंस ये तब होता जब एथलीट बॉयकॉट होता ये, ठीक है, जब एथलीट बॉयकॉट होता तब ये ज़्यादा इंटेंस होता। अभी ज़्यादा इंटेंस नहीं है, अभी सिर्फ ऑफिशियल रिप्रेजेंटेशन नहीं होगा। ओके, अब ये चीज़ें सभी, ये जो डिप्लोमेटिक बॉयकॉट है ये सिर्फ इंडिया ने नहीं, US, UK, Canada, Netherlands, Australia, इन सभी ने यहाँ पे ये सब चीज़ें की है, तो इसीलिए ये पूरा इश्यू इंपॉर्टेंट हो जाता है। आगे बात करते हैं high high court stays Haryana job quota for locals. तो बेसिकली हुआ क्या है, हाईकोर्ट जो है, पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट जो है, ठीक है, इसने क्या किया है, इन्होंने क्या किया है कि हरियाणा में एक बिल आई थी, ठीक है, एक लॉ आया जिसमें इन्होंने बोला कि 75% जो भी जॉब्स हैं प्राइवेट सेक्टर में, प्राइवेट कंपनीज में, वो हम यहाँ के लोकल्स को ही दिया देंगे। मतलब लोकल्स जो हैं, हरियाणा के जो लोकल्स हैं वही एलिजिबल होंगे 75% of the jobs in private sector, ठीक है। तो हरियाणा में जितनी प्राइवेट कंपनीज हैं उनको यहाँ पे एक रिस्ट्रिक्शन लग गया कि 75% आपकी जितनी भी जॉब्स हैं वो सिर्फ आप यहाँ के लोगों को दोगे, ठीक है, जो माइग्रेट करके यहाँ आएगा उनको नहीं दोगे। अभी क्या होता है, अभी आप मान लो कि आप रहते हो मुंबई में, तो आपकी जॉब दिल्ली में भी लग सकती है, हैदराबाद में भी लग सकती है, पुणे में भी लग सकती है, बैंगलोर में भी लग सकती है।
लेकिन अगर ये इस तरह का रिस्ट्रिक्शन आ गया तो मुंबई के पर्सन को मुंबई में ही जॉब ढूंढनी पड़ेगी, आप इधर उधर किसी और स्टेट में नहीं जा सकते, है ना। तो ये चीज़ यहाँ पे होगी। अब इसको लेकर कई सारी पिटिशंस गई थी हाई कोर्ट के पास, कई सारी इंडस्ट्रियल एसोसिएशंस थी जिसने पिटिशन यहाँ पे डाली, ठीक है। अभी जो इंडस्ट्रियल एसोसिएशन थी इन्होंने क्यों पिटिशन डाली? देखो जो इंडस्ट्रीज हैं उनका कहना है कि अगर हम आप हमको ये रिस्ट्रिक्ट कर दोगे कि हमको किसको एम्प्लॉय करना है किसको नहीं करना है, तो क्या हम अपने मेरिट को छोड़ दें? हम मेरिट के बेसिस पे जो लोगों को एम्प्लॉय करते हैं पूरे इंडिया से उनको हम छोड़ दें, हमारा तो नुकसान है ना ऐसे में। दूसरी चीज़ ये कि हमारी आप इंडिपेंडेंस छोड़ रहे हो, आप हमारी इंडिपेंडेंस छीन रहे हो, तो ऐसे में ईज ऑफ डूइंग बिजनेस आपकी खत्म हो रही है, तो हम आपके यहाँ पे क्यों इन्वेस्ट करें भाई, हम फिर दूसरे स्टेट में जाएँ जहाँ, जहाँ ऐसी कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे जो रिजर्वेशन है एम्प्लॉयमेंट के बेसिस पे, ये आर्टिकल 16 का भी वायलेशन है, क्योंकि आर्टिकल 16 बात करता है रिजर्वेशन इन एम्प्लॉयमेंट की, लेकिन रिजर्वेशन इन एम्प्लॉयमेंट में कुछ ग्राउंड्स दिए हुए हैं कि इन्हीं ग्राउंड्स पे आप रिजर्वेशन दे सकते हो, उसमें डोमिसाइल तो कोई ग्राउंड नहीं है, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पे मेरिटोक्रेसी जो है वो यहाँ पे वायलेट हो रही है, वो यहाँ पे क्वेश्चन में आ रही है। तो ये सारे इश्यूज के कारण कंपटीशन जो है खत्म हो रहा है, ये चीज़ यहाँ पे हाई कोर्ट में कही गई है। अब हाई कोर्ट ने इसके ऊपर स्टे लगा दिया, जो ये हरियाणा का जो ये लॉ था ना, इसके ऊपर स्टे लगा दिया कि अभी ऐसा ऐसा कुछ भी नहीं होगा, अभी यह इम्प्लीमेंटेशन इसका नहीं होगा। तो देखो यहाँ पे जो जॉब रिजर्वेशन फॉर लोकल, ये एक बहुत बड़ा इशू है इंडिया के लिए आज के टाइम पे। आज क्या हो रहा है कि हमारे देश को हम एक कंट्री कह सकते हैं, हमारी कंट्री है, इसके अंदर कई सारी कंट्रीज क्रिएट हो रही हैं in the form of states. यहाँ पे स्टेट्स जो हैं अपने अपने लॉज लेकर आ रहे हैं रिजर्वेशन के लिए, लोकल्स के लिए, जिसके कारण हमारी कंट्री का एक तरह से बंटवारा हो रहा है। अब पहला इशू ये है नेटिविज्म का। नेटिविज्म में यहाँ पे क्राई है एक, यहाँ पे जॉब प्रोटेक्शन के लिए, लोकल्स के जॉब प्रोटेक्शन के लिए बहुत यहाँ पे डिमांड्स उठती आ रही हैं, ठीक है। अगर आप देखोगे महाराष्ट्र में, गुजरात में, स्पेशली इन स्टेट्स में आप देखोगे यहाँ पे सन ऑफ सॉइल पॉलिसी चलती है, son of the soil policy. यहाँ पे मतलब ये है कि जो माइग्रेंट्स हैं उनको एक सस्पिशन की नज़र से देखा जाता है, उनको ऐसे देखा जाता है कि भैया तुम तो बाहर से आए हो, तुम्हारा कोई हक यहाँ पे नहीं बनता, तुम वापस वहाँ जाओ जहाँ से आए हो, ठीक है। तो यहाँ पे सन ऑफ सॉइल पॉलिसी ये कहती है कि जो इस मिट्टी में पैदा हुआ है सिर्फ उसी का हक है यहाँ के रिसोर्सेज पे, यहाँ की अपॉर्चुनिटीज़ पे। तो ये जो पॉलिसी है ये बहुत ही घातक हो सकती है इंडिया के इंटीग्रेशन के लिए, इंडिया की यूनिटी के लिए, इंडिया की डाइवर्सिटी के लिए। ऐसे में ये जो जॉब रिजर्वेशन फॉर लोकल्स है ये इस सन ऑफ सॉइल पॉलिसी को प्रमोट कर रहा है, ठीक है। अब ये जो है या क्यों हो रहा है, क्योंकि लोकल्स और माइग्रेंट्स के बीच में इश्यूज जो हैं वो बढ़ते जा रहे हैं। ऑलराइट, अब ऐसे में क्या हो रहा है कि जो स्टेट है, स्टेट अपने खुद के लोगों के लिए यहाँ पे अपॉर्चुनिटीज डेवलप नहीं कर पा रहा, जॉब अपॉर्चुनिटीज डेवलप नहीं कर पा रहा। दूसरा, अपने जो स्टेट है उनके लोगों की स्किलिंग नहीं कर पा रहा। अब यार देखो, तुम्हारे स्टेट के लोग स्किल्ड नहीं हैं, उसमें बाकी स्टेट्स के लोगों की क्या गलती। अब मान लो ये एमपी है, एमपी में एक इंडस्ट्री ओपन होती है, ठीक है। अब एमपी के लोग अगर स्किल्ड नहीं है तो ये इंडस्ट्री क्या करे, इसको कहीं से तो स्किल्ड लेबर चाहिए, तो ये दूसरे स्टेट से लेगा, ठीक है। ये इंडस्ट्री की क्या गलती, इससे अच्छा तो आप अपने जो लेबरर्स हैं, अपने जो लोकल्स हैं, उनको स्किलिंग कीजिए ना, उनकी स्किलिंग कीजिए। तो यहाँ पे ये एक पिटीशन गई है सुप्रीम कोर्ट के पास, सॉरी सुप्रीम कोर्ट नहीं, हाई कोर्ट के पास। तो यहाँ पे जो जॉब रिजर्वेशन है ये सिर्फ हरियाणा नहीं, ये कई सारे और भी स्टेट्स लेकर आए हैं, जैसे कि मैंने बताया महाराष्ट्र और गुजरात, ठीक है। इसमें थर्टी परसेंट से लेके सेवेंटी टू एट्टी परसेंट तक का भी रिजर्वेशन की बात की गई है। नाउ पहला कारण क्यों ऐसा हो रहा है, तो सबसे पहला कारण है vote bank politics. Political parties जो हैं यहाँ पे वोट बैंक अपना क्रिएट करना चाहती हैं, अपने वोट बैंक सिक्योर करना चाहती हैं, इसीलिए लोकल्स के मन में सहानुभूति बटोर के ये सब हो रहा है। दूसरी चीज़ इकोनॉमिक स्लगिशनेस है। जो स्टेट्स हैं वो खुद अपना जो अनएम्प्लॉयमेंट इश्यूज हैं वो रिजॉल्व नहीं कर पा रहे, इसीलिए वो यहाँ पे रिजर्वेशन दे रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे गव-, जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयमेंट है वो भी श्रिंक हो रही है। तीसरी चीज़ ये कि इनकम्स इंक्रीज हो रही हैं और टैलेंट, देखो यहाँ पे क्या होता है, मान लो एमपी का कोई टैलेंटेड यहाँ पे पर्सन है, ठीक है, अब यहाँ पे टैलेंटेड है लेकिन उसको यहाँ पे जॉब नहीं मिली क्योंकि सारे माइग्रेंट्स ने आके यहाँ की जॉब ले ली है, ठीक है। तो यहाँ पे एमपी का जो टैलेंट था वो बाहर चला गया और उसको मुंबई में जॉब मिल गई। तो यहाँ पे जो टैलेंट है वो बाहर जा रहा है स्टेट से, इनकम जो है वो बाहर जा रही है स्टेट से, तो वही चीज़ को रोकने के लिए यहाँ पे रिजर्वेशन की बात कर रही है गवर्नमेंट। उसके बाद लैंड एक्विजिशन में भी कई सारे लोग ये प्री कंडीशन रखते हैं, जैसे मान लो लैंड एक्विजिशन करना है गवर्नमेंट को, तो ऐसे में फार्मर्स वगैरह जो हैं, उस ओनर जो है लैंड के, वो ये कंडीशन रखते हैं कि ठीक है हम आपको लैंड दे देते हैं, उसके बदले आप हमारे बच्चों को प्राइवेट सेक्टर में, गवर्नमेंट सेक्टर में जॉब्स इंश्योर करके दो, ठीक है। तो इसके लिए भी यहाँ पे ये सब करना पड़ता है। तो फाइनली देखते हैं कि क्या ये सही है, क्या ये गलत है। तो देखो ये तो इन्होंने रीजंस बताए कि क्यों हम ऐसा कर रहे हैं, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है? कॉन्स्टिट्यूशन फ्रीडम ऑफ मूवमेंट देता है, ठीक है, पूरी तरह से एम्प्लॉयमेंट की छूट देता है। आर्टिकल 14 में बात होती है इक्वालिटी बिफोर लॉ की, तो हर कोई इक्वल है इंडिया में, इररिस्पेक्टिव ऑफ वो किस, किस स्टेट से आता है, किस प्लेस ऑफ बर्थ से आता है, कोई फर्क नहीं पड़ता। आर्टिकल 15 बोलता है डिस्क्रिमिनेशन आप नहीं कर सकते किसी के भी against based upon the place of birth. उसके बाद आर्टिकल 16 ये बोलता है कि आप यहाँ पे रिजर्वेशन दे सकते हो एम्प्लॉयमेंट में, लेकिन कोई भी बर्थ प्लेस बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन नहीं हो सकता पब्लिक एम्प्लॉयमेंट में। आर्टिकल 19 ये कहता है कि यहाँ पे सिटीजन्स के पास पावर है, सिटीजन्स के पास फ्रीडम है कि वो फ्रीली मूव कर सकते हैं throughout the territory of India में, ठीक है। तो ये सब जो है, ये सब जो आर्टिकल्स हैं, इन सभी का वायलेशन हो रहा है इस जॉब रिजर्वेशन के कारण, ठीक है। अब इसके इम्पैक्ट क्या होंगे? सबसे पहला इम्पैक्ट ये कि जॉब क्रिएशन जो है एक तो वो रिड्यूस हो जाएगा, इंडस्ट्रीज के लिए एक डिटरेंस बन जाएगा कि रहने दो भैया, इस स्टेट में मत जाओ, इस स्टेट में जाओगे तो आपको 75% जो रिक्रूटमेंट है वो उसी स्टेट से करना पड़ेगा। अब चाहे वो मेरिटोरियस उधर के लोग हों या ना हो, आपको नुकसान लेके करना पड़े या कैसे भी करना पड़े, आपको इन्हीं के लोगों को यहाँ पे एम्प्लॉय करना पड़ेगा। तो इंडस्ट्रीज एक तरह से डिटरेंस क्रिएट हो जाएगा, इंडस्ट्रीज जाएंगी ही नहीं उस स्टेट में, तो इन्वेस्टमेंट भी नहीं आएगा स्टेट्स में। तो ये उल्टा नेटिव्स जो हैं यहाँ के, उनके लिए ज़्यादा हार्मफुल होगा देन एनी अदर पीपल, ठीक है। उसके अलावा ग्रोथ एंड डेवलपमेंट जो है वो यहाँ पे हैम्पर हो जाएगा क्योंकि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस रुक जाएगी।
इसके अलावा इंडिया की एक खासियत यह है कि इंडिया के पास डाइवर्स लेबर पूल है। इंडिया का जो डेमोग्राफिक डिविडेंड है काफ़ी अच्छा है और इस डेमोग्राफिक डिविडेंड की भी एक खासियत यह है कि इसमें डाइवर्सिटी बहुत है, अलग अलग तरह की स्किल्स हैं। अब मान लो कि किसी को जूट के कपड़े बुनने की स्किल चाहिए, ठीक है, कोई एक इंडस्ट्री स्टैब्लिश होती है हरियाणा में, ठीक है, अब हरियाणा की जो जूट की इंडस्ट्री है इनको ऐसे लोग चाहिए जो जूट को बुन सके। अब इनको पता है कि बंगाल के लोग जो हैं वो ज़्यादा इसमें काफ़ी ज़्यादा स्किल्ड होते हैं, ठीक है, बंगाल उड़ीसा के लोग ज़्यादा स्किल्ड होते हैं, तो ये अब बंगाल उड़ीसा से यहाँ पे इनको एम्प्लॉय नहीं कर पाएंगे, रिक्रूट ही नहीं कर पाएंगे, इनको तो करना है सिर्फ हरियाणा से रिक्रूट, तो कैसे काम चलेगा, ठीक है। तो डाइवर्स लेबर पूल का जो हमारे पास एडवांटेज है, जो स्ट्रेंथ है हमारी, उसका हम फायदा नहीं उठा पाएंगे। ये एग्रेसिव रीजनलिज्म को प्रमोट कर रहा है। एग्रेसिव रीजनलिज्म को कैसे कि एक रीजन के लिए आप खड़े हो रहे हो, कंट्री के लिए खड़े नहीं हो रहे हो, तो आपकी आइडेंटिटी, आपने रीजन को ज़्यादा बड़ी आइडेंटिटी दे दी और अपने नेशन को छोटी आइडेंटिटी दे दी। ओके, इसके अलावा यहाँ पे रिस्क है लेबर शॉर्टेज की भी। यहाँ पे अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ रहा है, यहाँ पे इन्फ्लेशन इसके कारण बढ़ेगा और रीजनल इनइक्वालिटीज भी बढ़ेंगी, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे जो कंपटीशन की स्पिरिट है वो खराब हो रही है, कंपटीशन की जो स्पिरिट है उससे इनकम्पैटिबल है और इंटरनेशनल इम्प्लीकेशंस भी होंगे इसके। कैसे इंटरनेशनल इम्प्लीकेशन होंगे? जब ट्रंप आए थे यूएस में प्रेसिडेंट बनकर, उन्होंने कहा था अमेरिका फॉर अमेरिकन्स, ठीक है। उन्होंने बोला कि हम जितने भी लोगों को, बाहर के लोगों को एम्प्लॉयमेंट देते हैं, हम उनको एम्प्लॉयमेंट नहीं देंगे और हम सिर्फ अमेरिकन्स को यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट देंगे, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ से देखो, अगर यहाँ पे हो रही है, इंडिया में रीजनलिज्म इतना बढ़ रहा है, तो इंटरनेशनल लेवल पे बढ़ गया अगर, तो हम किस तरह से उसको यहाँ पे सपोर्ट, किस तरह से उसको अपोज कर पाएंगे जब हमारे खुद के देश में हो रहा है तो, तो यहाँ पे इसकी इंटरनेशनल इम्प्लीकेशंस भी हो सकती हैं। तो ये कुल मिला के पूरे वर्ल्ड की, पूरे देश की, सोसाइटी की यहाँ पे मेरिट के अगेंस्ट है ये चीज़। और दूसरी चीज़ यहाँ पे ये कि यहाँ पे जो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस है ये भी खराब हो रही है। तो इसकी जगह करना क्या चाहिए स्टेट्स को? स्टेट्स को अपना इकोनॉमिक रिकवरी करना चाहिए, इकोनॉमिक एम्पावरमेंट करना चाहिए। दूसरी चीज़ एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ ओपन करनी चाहिए। तीसरी चीज़ अपने जो स्टेट है उसमें मेरिट को बढ़ावा देना चाहिए, टैलेंट को बढ़ावा देना चाहिए, स्किलिंग करनी चाहिए लोगों की। ये सब करो ना, ये रिजर्वेशन देके तो काम खत्म नहीं होगा। रिजर्वेशन हर चीज़ का यहाँ पे अंत तो है नहीं, ठीक है। आगे बात करते हैं नेक्स्ट इशू की, Tamil Nadu governor returns NEET bill to assembly. तो देखो पूरा मुद्दा क्या है समझ लेते हैं। यहाँ पे क्या हुआ, तमिलनाडु जो असेंबली है वहां से एक बिल लेकर आई नीट को लेकर। नीट जो कि एक अंडर ग्रेजुएट एग्जाम होती है, अंडर ग्रेजुएट्स के लिए मेडिकल एग्जाम होती है। यहाँ पे ये कहा गया तमिलनाडु की असेंबली में कि जो ट्वेल्थ के मार्क्स होंगे ना उसके बेसिस पे हम यहाँ पे मेडिकल कॉलेजेस में एडमिशन देंगे, ठीक है। तो ये पूरी बिल आई थी गवर्नर के पास, गवर्नर ने इसको लौटा दिया। गवर्नर का मानना था कि अगर हम ऐसा करेंगे तो जो रूरल एरियाज के बच्चे हैं उनके अगेंस्ट काम हो जाएगा। रूरल एरियाज के बच्चों के पास इतनी अच्छी फैसिलिटीज़ नहीं होती कि ट्वेल्थ में उनके इतने अच्छे मार्क्स हैं, इससे अच्छा तो आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम कराओ और उसके बेसिस पे ही एडमिशन दो। तो इन्होंने, तमिलनाडु के गवर्नर ने ये बिल लौटा दी।
अब ये बिल लौटाना, इसको हम कहते हैं वीटो पावर, ठीक है। ये वीटो पावर क्या है इसको समझते हैं। तो देखो कुल मिला के पहले समझ लेते हैं वीटो पावर जो है प्रेसिडेंट और गवर्नर की वीटो पावर की बात करते हैं। तो प्रेसिडेंट के पास 111 आर्टिकल नंबर 111 में यहाँ पे वीटो पावर्स हैं और इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल नंबर 200 के अंतर्गत गवर्नर के पास ये वीटो पावर्स हैं। 201 जो है वो ये बोलता है कि यहाँ पे गवर्नर कुछ बिल्स को रिजर्व रख सकता है कंसिडरेशन ऑफ प्रेसिडेंट के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे ये तो हमने देख लिया 111, 200, 201, ये देखो बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं, याद रखना। ओके, अब देखो तीन तरह की वीटो पावर्स होती हैं, एब्सोल्यूट वीटो, सस्पेंसिव वीटो और पॉकेट वीटो। एब्सोल्यूट वीटो जो है, अच्छा ये देखो यहाँ पे एक एक्सेप्शन ये है कि जो प्रेसिडेंट है हमारे इंडिया के प्रेसिडेंट, उनके पास कोई वीटो पावर नहीं है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल्स में। अगर कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल पार्लियामेंट से पास होकर आ रही है दोनों हाउसेस से, तो प्रेसिडेंट को उसके ऊपर असेंट देना ही पड़ेगा, ठीक है। इसको आप यहाँ पे असेंट देने से नहीं रोक सकते, तो इसमें आपके पास कोई वीटो पावर नहीं है, ठीक है। उसके अलावा जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल्स है उसको स्टेट लेजिस्लेचर में तो पास किया जा नहीं सकता, तो गवर्नर के पास तो यहाँ पे सवाल ही नहीं उठता कि कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट को लेकर यहाँ पे वीटो पावर होगी या नहीं होगी। अब देखो तीन तरह के जो वीटो पावर है उसमें सबसे पहला है एब्सोल्यूट वीटो। इसमें क्या होता है कि प्रेसिडेंट, ये देखो इंडिया के प्रेसिडेंट के पास यहाँ पे एब्सोल्यूट वीटो नहीं है जो पार्लियामेंट से पास होकर आती है बिल उनके लिए, ठीक है। तो प्रेसिडेंट यूजुअली क्या होता है कि जैसे अमेरिका के प्रेसिडेंट है, यूएस के प्रेसिडेंट है, मान लो कि उनके पास पार्लियामेंट से पास होकर एक बिल आई, ठीक है। अब वो इस बिल को ऊपर असेंट देने से मना कर देते हैं, विदहोल्ड कर देते हैं इस असेंट को, तो यहाँ पे ना बिल यहाँ पे आगे बढ़ सकती है, बिल यहाँ पे खत्म हो गई और अब एक्ट नहीं बन सकती। इसको कहते हैं एब्सोल्यूट वीटो। ये इंडिया के प्रेसिडेंट के पास नहीं है। सस्पेंसिव वीटो इंडिया के प्रेसिडेंट के पास है। इसमें क्या होता है कि यहाँ पे मान लो कि बिल गई पार्लियामेंट से प्रेसिडेंट के पास, प्रेसिडेंट ने असेंट देने से मना कर दिया, ठीक है, तो ये बिल वापस से पार्लियामेंट के पास गई और पार्लियामेंट ने अगर मान लो विथ अमेंडमेंट या विदाउट अमेंडमेंट कैसे भी प्रेसिडेंट को वापस से ये बिल भेज दी, तो प्रेसिडेंट को अब इस पर असेंट देना ही पड़ेगा। तो ये जो होता है ये सस्पेंसिव वीटो होता है, ठीक है, कि अगर वापस से आपके पास बिल आ रही है तो आपको यहाँ पे असेंट देना पड़ेगा, ठीक है। अच्छा, दूसरी चीज ये कि यहाँ पे प्रेसिडेंट सस्पेंसिव वीटो को मनी बिल के तौर पे यहाँ पे यूज नहीं कर सकते। इंडिया के जो प्रेसिडेंट है उनके पास सस्पेंसिव वीटो रहता है, ठीक है। उसके बाद पॉकेट वीटो। पॉकेट वीटो का मतलब है कि पार्लियामेंट से एक बिल निकली, ठीक है, प्रेसिडेंट के पास आई असेंट देने के लिए, प्रेसिडेंट ने इसको वैसा का वैसा रख दिया, कुछ भी नहीं किया, ना मना किया कि मैं इस पे असेंट नहीं दूंगा, ऐसा भी नहीं कहा, ना असेंट दिया, कुछ भी नहीं किया, सिर्फ इसको रख दिया, पेंडिंग रख दिया, ठीक है। तो जब पेंडिंग रहती है इनडेफिनेट पीरियड के टाइम के लिए तो वो पॉकेट वीटो होता है, ठीक है। अब ये पावर जो है ये सिर्फ जो इंडिया का प्रेसिडेंट, इंडिया के प्रेसिडेंट है उनके पास इनडेफिनेट टाइम की पावर है, यूएस के प्रेसिडेंट के पास सिर्फ दस दिन की पावर है। तो पार्लियामेंट से अगर यूएस के प्रेसिडेंट के पास कोई बिल आती है तो वो दस दिन के अंतर्गत उनको ही यहाँ पे डिसाइड करना पड़ेगा कि इसको देनी है असेंट या नहीं देनी है। लेकिन इंडियन प्रेसिडेंट के पास अगर पार्लियामेंट से कोई बिल आती है तो उनको कोई भी टाइम लिमिट यहाँ पे डिफाइन नहीं है कि इतने टाइम में ही इनको बताना रहेगा। ओके, आगे बात करते हैं। अब देखो यहाँ पे तो क्या किया है गवर्नर ने, क्या कौन सा वीटो पावर यूज किया है, ये बेसिकली सस्पेंसिव वीटो हुआ है ना। तो क्या हुआ इसमें कि यहाँ पे गवर्नमेंट के पास, जो पार्लियामेंट सॉरी जो असेंबली थी, लेजिस्लेटिव असेंबली तमिलनाडु की, वहाँ से बिल निकली, गवर्नर के पास आई असेंट के लिए। गवर्नर ने बोला मैं इस पे असेंट नहीं दूंगा, इन्होंने इसको मना कर दिया, ठीक है। अब मान लो ये असेंबली के पास फिर से गई और असेंबली ने फिर से यही बिल पास कर दी, तो गवर्नर को यहाँ पे देना पड़ेगा असेंट, तो ये हो गई सस्पेंसिव वीटो। अब गवर्नर जो है इसके पास एक और तरह की 201 के अंतर्गत पावर होती है कि यहाँ पे जो भी असेंबली से बिल आती है उसको ये रिजर्व रख सकते हैं फॉर प्रेसिडेंट्स असेंट। अब अगर प्रेसिडेंट के असेंट के लिए इन्होंने मान लो कि इसको रिजर्व कर दिया तो फिर गवर्नर के जो कोर्ट है उसमें से बॉल चली गई। अब गवर्नर के हाथ में कुछ भी नहीं है, अब जो प्रेसिडेंट को करना है वो करें। मान लो प्रेसिडेंट ने यहाँ पे बोलता है, प्रेसिडेंट बोलते हैं कि मैं इसका असेंट को विदहोल्ड करता हूँ, तो पहली बार में अगर प्रेसिडेंट बोलते हैं कि मैं इस पर असेंट नहीं दूंगा, विदहोल्ड करता हूँ, तो ऐसे में यहाँ पे बिल एंड हो जाएगी, ठीक है। तो याद रखना कि यहाँ पे स्टेट लेजिस्लेचर से अगर कोई बिल रिजर्व की जाती है प्रेसिडेंट के लिए और प्रेसिडेंट वहाँ पे असेंट को विदहोल्ड कर लेते हैं, ऐसे में प्रेसिडेंट का जो यूज कर रहे हैं प्रेसिडेंट वीटो वो है एब्सोल्यूट वीटो, क्योंकि उसके बाद फिर से ये बिल वापस नहीं आ सकती अब, ठीक है, अब ये बिल एंड हो गई। लेकिन यही चीज स्टेट जो गवर्नर है वो ये चीज नहीं कर सकते, ठीक है, समझ गए। तो ये चीज समझना है कि प्रेसिडेंट के पास पार्लियामेंट के किसी भी बिल के लिए एब्सोल्यूट वीटो नहीं है, लेकिन स्टेट बिल के लिए एब्सोल्यूट वीटो इनके पास है, ठीक है। आगे बात करते हैं Chandrayaan three set for launch in August. तो चंद्रयान थ्री जो है उसका यहाँ पे लॉन्च होने वाला है अगस्त में। तो इंडिया में चंद्रयान थ्री मिशन जो है वो लॉन्च होने वाला है इस अगस्त में। 2022 का ही ये शेड्यूल्ड था और इसमें ये बता दिया गया है कि अगस्त में अब हम इसको शेड्यूल करने वाले हैं चंद्रयान थ्री को, ठीक है। तो चंद्रयान टू जैसा ही होगा ये, चंद्रयान टू हमारा गया था, ठीक है, लास्ट टाइम पे, और चंद्रयान टू हमारा ऑर्बिट करने में तो सक्सेसफुल हो गया था, लेकिन ऑर्बिटर के साथ साथ हमने यहाँ पे लैंडर और रोवर भी भेजा था। हम चाहते थे कि जो यहाँ पे लैंडर है जिसका नाम क्या था, विक्रम, ठीक है, ये लैंडर हम चाहते थे इसकी सॉफ्ट लैंडिंग हो, जिसके बाद इसके अंदर से एक रोवर निकलेगा जिसका नाम होगा प्रज्ञान, और ये रोवर जो है ये मून के सरफेस पे चल सके, ये हमारी प्लानिंग थी। ऑर्बिटर तो ढंग से यहाँ पे बैठ गया, लेकिन लैंडर की सॉफ्ट लैंडिंग नहीं हो पाई, क्रैश कर गया लैंडर, जिसके कारण रोवर भी बाहर नहीं निकल पाया, ठीक है। तो आधा पार्शियली सक्सेसफुल हुआ था चंद्रयान टू। अब चंद्रयान थ्री भेजने की हमारी तैयारी है, जिसके थ्रू हम यहाँ पे कोशिश करेंगे कि चंद्रयान टू में जो हमारे एम्स थे, जो कम रह गए थे, जो पूरे नहीं हो पाए, वो अब यहाँ पे पूरे हो पाए, ठीक है। तो आगे बात करते हैं, देखो चंद्रयान थ्री जो है ये सक्सेसर होगा चंद्रयान टू का, सॉफ्ट लैंडिंग अटेम्प्ट करेगा ये फिर से लूनर सरफेस पे। रशिया, यूएस, चाइना ने मून के ऊपर ये रोवर्स अपने भेजे हैं, लैंडर्स भेजे हैं, लेकिन अभी तक किसी ने भी यहाँ पे जो सदर्न हेमिस्फीयर है मून का उस पे अभी तक लैंडिंग नहीं कराई है। तो अगर इसरो का ये वाला मिशन सक्सेसफुल हो जाता है तो इसरा इसरो जो है, इंडिया जो है वो पहला कंट्री बन जाएगा जो मून के सदर्न हेमिस्फीयर पे लैंडिंग करवाएगा। ओके, इसके अलावा 600 करोड़ रुपए अभी तक इसके लिए दिए गए हैं, टोटल कॉस्ट चंद्रयान थ्री की 600 करोड़ रुपए है, ठीक है। अच्छा, G S L V Mark three ये क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि चंद्रयान टू जो है, Chandrayaan two G S L V mark three के मार्क थ्री के थ्रू भेजा गया था, ठीक है। इसरो ने इसको डेवलप किया है, थ्री स्टेज व्हीकल है ये, और इसमें पहली स्टेज जो है ये है सॉलिड स्टेज, दूसरी स्टेज लिक्विड स्टेज है और थर्ड स्टेज है क्रायोजेनिक स्टेज जिसमें सी ट्वेंटी फाइव यूज किया गया है। सी ट्वेंटी फाइव इंडिया का लार्जेस्ट क्रायोजेनिक इंजन है जो डिजाइन और डेवलप किया गया है लिक्विड प्रोपल्शन सिस्टम सेंटर के द्वारा। ओके, तो ये याद रखना है। ये क्या काम करेगा, ये कम्युनिकेशन सैटेलाइट्स को लॉन्च करता है जियो स्टेशनरी ऑर्बिट्स में। ऑलराइट, आगे बात करते हैं। देखो ये आज का एक आर्टिकल आया था, बहुत अच्छा आर्टिकल लगा मुझे, the need to boost labour income and consumption expenditure. तो इस आर्टिकल में कुल मिला के कहा क्या क्या गया है, इसमें कहा गया है कि budget आया हमारा 22-23 का, इसमें बताया गया है budget में कि जो सोशल सेक्टर है, ठीक है, सोशल सेक्टर का जो यहाँ पे एक्सपेंडिचर है, सोशल सेक्टर के लिए जो एक्सपेंडिचर है वो काफ़ी कम हुआ है। मान लो एजुकेशन के लिए, एग्रीकल्चर के लिए, रूरल डेवलपमेंट के लिए उतना ज़्यादा यहाँ पे जो एक्सपेंडिचर है वो ज़्यादा नहीं हुआ है, ठीक है। तो कुल मिला के रेवेन्यू एक्सपेंडिचर जो है वो कम हुआ है इस साल के budget में, ये प्रपोज किया गया है। ये क्यों किया गया है? फिस्कल कंसोलिडेशन के लिए, ठीक है, फिस्कल कंसोलिडेशन के लिए। अब थोड़ा सा मैं आपको पहले बता देती हूँ, फिस्कल डेफिसिट जो है हमारा, फिस्कल डेफिसिट को आप ऐसे समझ सकते हो, total expenditure minus total income, ऐसे मतलब नॉर्मली समझ सकते हो, इसका फॉर्मूला अलग होता है, ठीक है, ये एक्चुअल फॉर्मूला नहीं है, मैं आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग देने के लिए ये समझा रही हूँ। डेफिसिट का मतलब क्या होता है? घाटा, ठीक है। घाटा आपका कब होगा? जब आपका इनकम जो है कम रहेगी, एक्सपेंडिचर ज्यादा होगा। जब आप खर्च ज्यादा करोगे और कमाओगे कम, तो उस टाइम पे आपका यहाँ पे घाटा होता है। तो फिस्कल डेफिसिट भी एक तरह के घाटे को दिखाता है इंडिया की इकोनॉमी में। अभी डेफिसिट को कम कैसे करोगे, घाटे को कम कैसे करोगे? या तो आप इनकम अपनी बढ़ाओ, ठीक है, या तो आप अपनी इनकम को बढ़ाओ, या तो आप अपनी एक्सपेंडिचर को कम करो, ठीक है। अब इस आर्टिकल में बताया हुआ है कि हमारी जो इनकम है वो कैसे आती है, टैक्सेस के थ्रू आती है। अब हमारे जो टैक्सेस हैं उसमें आ, हमारे टैक्सेस हमने बढ़ाए नहीं है, तो हम अपनी इनकम तो बढ़ा नहीं रहे हैं। दूसरा, हमारा जो टैक्स है एक तरह का कॉर्पोरेट टैक्स जो हम अपनी कंपनी से लेते हैं, इसमें हम काफ़ी कंसेशन हमने दिया है, ठीक है। तो इसके कारण हमारे जो टैक्सेस हैं वो कम हुए हैं, यानी कि हम अपनी इनकम तो नहीं बढ़ा रहे। दूसरी चीज़ अब क्या कर सकते हैं, एक्सपेंडिचर को घटाओ। अब हमारी गवर्नमेंट इस पे आई है कि हम फिस्कल डेफिसिट को कंसोलिडेट करना चाहते हैं। कंसोलिडेट करना मतलब फिस्कल डेफिसिट को हम घटाना चाहते हैं और इसको हम 4.5% तक लाना चाहते हैं 2025-26 तक। ओके, अभी कितना है फिस्कल डेफिसिट? अभी फिस्कल डेफिसिट बोला गया है 6.9% होगा और आगे आने वाले साल के लिए 6.4% होगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये बोला गया है कि अभी जो 6.9% है इसको हम 4.5% तक ले जाना चाहते हैं, इसको हम कहते हैं फिस्कल कंसोलिडेशन। अब फिस्कल कंसोलिडेशन के लिए या तो आप इनकम बढ़ाओ या तो आप एक्सपेंडिचर कम करो। इनकम हमारी बढ़ नहीं सकती क्योंकि टैक्सेस हम बढ़ा नहीं सकते और उल्टा हमने टैक्स कंसेशन दिया हुआ है कॉर्पोरेट टैक्स में।
अब हम क्या कर सकते हैं, एक्सपेंडिचर को घटा सकते हैं। अब गवर्नमेंट यही बोल रही है कि अब हम एक्सपेंडिचर को घटाएंगे, ठीक है। अब मैंने आपको बताया था जो जब हमने budget के बेसिक्स डिस्कस किए हुए हैं ट्वेंटी नाइन्थ और थर्टी फर्स्ट जनवरी के जो हमारा daily news analysis वाले सेशन है उसमें हमने budget के बेसिक्स डिस्कस किए हैं। उसमें मैंने आपको कैपिटल budget और रेवेन्यू budget के बारे में बताया हुआ है, ठीक है। तो जो रेवेन्यू budget है, रेवेन्यू budget की बात करते हैं तो हम बात करते हैं एक्सपेंडिचर की। तो जो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होता है उसमें क्या क्या होता है, जो सैलरीज हो गई, सब्सिडीज हो गई, ठीक है, जो हम फर्टिलाइजर्स के ऊपर सब्सिडीज देते हैं, जो हम जो भी हम यहाँ पे वेलफेयर के लिए स्कीम्स चलाते हैं, तो जो भी हम इंसेंटिव देते हैं, पेंशन देते हैं, ये सब क्या हो गई, रेवेन्यू हमारा एक्सपेंडिचर हो गया। कैपिटल एक्सपेंडिचर कौन सा होता है, जिसमें हम असेट्स बिल्ड कर रहे हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल हमने कोई बिल्डिंग बनाई, फॉर एग्जांपल हमने कोई पब्लिक कंपनी खरीद ली, ये सब चीजें जो है असेट्स बिल्ड होते हैं जिसमें वो होता है कैपिटल एक्सपेंडिचर। गवर्नमेंट ने बोला कि हम कैपिटल एक्सपेंडिचर बढ़ाएंगे लेकिन रेवेन्यू एक्सपेंडिचर हम घटाएंगे। अब ये रेवेन्यू एक्सपेंडिचर घटाएंगे तो ये कहाँ पे इंपैक्ट डालेगा, ये इंपैक्ट डालेगा सोशल सेक्टर में। अभी जो हमारी गवर्नमेंट है उसका सबसे ज़्यादा रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होता है फूड सब्सिडी देने में। अगर गवर्नमेंट फूड सब्सिडी जैसी चीज़ें रोक देगी, कम कर देगी, तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा नुकसान किसको होगा, सोशल सेक्टर को, जो देश का गरीब है उसको। तो यहाँ पे रेवेन्यू एक्सपेंडिचर हमारा कम हो जाएगा, लेबर का इनकम जो है वो कम हो जाएगा, और अगर लेबर का इनकम कम हो गया तो यहाँ पे कंजप्शन एक्सपेंडिचर भी कम होगा। मतलब कि जो लेबर है अगर उसके पास वेजेस ज़्यादा नहीं रहेंगे तो उनका डिमांड क्रिएट होगी क्या, हाथ में पैसे ही नहीं है तो डिमांड करोगे क्या आप किसी चीज़ के लिए कि मुझे ये भी चाहिए वो भी चाहिए, तो कंजप्शन हो पाएगा? नहीं हो पाएगा। तो जब तक कंजप्शन एक्सपेंडिचर नहीं होगा तब तक हमारे देश की इकोनॉमी चलेगी कैसे? तो देखो एक बार मैं आपको एक साइकिल बताती हूँ। जीडीपी का फुल, जीडीपी का हम फॉर्मूला देखते हैं। जीडीपी का फॉर्मूला होता है government expenditure plus consumption expenditure जो कि हाउस होल्ड्स करते हैं, प्लस इन्वेस्टमेंट जो कि कंपनीज करती हैं, प्लस एक्स माइनस एम। ये एक्स माइनस एम क्या है, एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट, ठीक है। तो यहाँ पे देखो गवर्नमेंट जो है अपना एक्सपेंडिचर अगर मान लो रेवेन्यू के साइड, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर जो है मतलब कि सब्सिडीज हो गई, वेलफेयर स्कीम्स हो गई, एजुकेशन हो गया, सोशल सेक्टर हो गया, इसकी तरफ अगर गवर्नमेंट अपना एक्सपेंडिचर कम करती है, ठीक है, मान लिया कैपिटल एक्सपेंडिचर बढ़ा रही है लेकिन रेवेन्यू एक्सपेंडिचर अगर कम करती है तो इनकम कम जाएगी लेबरर्स के हाथ में, इनकम कम जाएगी तो वो एक्सपेंडिचर अपना कम करेंगे, कंजप्शन एक्सपेंडिचर कम होगा। जब कंजप्शन एक्सपेंडिचर कम होगा, लोग कंज्यूम कम करेंगे, लोगों के हाथ में डिमांड पैसा नहीं है तो लोग डिमांड ही नहीं कर रहे, तो क्या कोई आपके देश में इन्वेस्ट करना पसंद करेगा? नहीं करेगा, तो इन्वेस्टमेंट भी कम होगा। तो जब ये सब कम हो रहा है तो जीडीपी भी तो कम होगा। तो कुल मिला के इकोनॉमी को नुकसान है अगर आप अपना रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कम कर रहे हो सिर्फ फिस्कल कंसोलिडेशन करने के लिए, फिस्कल डेफिसिट को कम करने के लिए। इसके लिए आपको दूसरे मेजर्स अपनाने चाहिए। यहाँ पे कुल मिला के ऑथर ने यही चीजें कही हुई है। जैसे कि देखो यहाँ पे ये जो शेयर्स बताए हैं, ठीक है, कि कितना किसका यहाँ पे है, तो यहाँ पे देखो ये वाला जो है फिस्कल डेफिसिट हमारा लास्ट ईयर 9.2% था फिस्कल डेफिसिट, इस साल 6.9% है, आने वाले साल में 6.4% एस्टिमेटेड है, ठीक है। Revenue and non debt receipt जो है इसकी हम बात करें, revenue and non debt receipts हमारी बढ़ी, अ, अभी इस साल बढ़ने वाली है, फिर कम होगी, ठीक है। उसके बाद रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कंटिन्यूसली हमारा कम हो रहा है, ठीक है, मतलब हम जो सोशल सेक्टर है उसमें कम से कम यहाँ पे एक्सपेंडिचर कर रहे हैं। कैपिटल एक्सपेंडिचर हमारा बढ़ रहा है, ठीक है, लेकिन क्या रेवेन्यू एक्सपेंडिचर बढ़ रहा है? नहीं बढ़ रहा है, कम हो रहा है। दूसरी चीज, कॉर्पोरेट टैक्स कंसेशन जो है वो बढ़ रहा है, मतलब कि जो कॉर्पोरेट कंपनीज हैं जिससे हम टैक्स वसूल सकते हैं, जिससे कि हमारा जो इनकम है वो बढ़ सकती है, वो हम नहीं कर रहे हैं, हम कॉर्पोरेट टैक्स में कंसेशन दे रहे हैं। अब देखो आप समझो, आपकी अगर इनकम बढ़ाने का सोर्स जो है आप उसमें कंसेशन दे रहे हो तो आपकी इनकम तो बढ़ेगी नहीं, अब आपको क्या करना पड़ेगा, एक्सपेंडिचर को ही कम करना पड़ेगा। तो ये चीज़ यहाँ पे दिखती है। उसके बाद सोशल सर्विसेज में आप देखो, यहाँ पे हर ये जो है सोशल सर्विस हो गई, मेडिकल हेल्थ हो गई, पब्लिक हेल्थ, रूरल डेवलपमेंट हो गया, एग्रीकल्चर एंड अलाइड, अ, सेक्टर हो गया, ये सभी सेक्टर्स में देखो ये है लास्ट ईयर का, अ, और ये है इस साल का एक्सपेंडिचर। तो हम हर सेक्टर में देख लो आप ये कम हो रहा है, ठीक है, ये देखो ये कम हो रहा है। तो ये जब कम हो रहा है तो इसका मतलब दिखता है कि सोशल सेक्टर में हमारी गवर्नमेंट कम यहाँ पे अलोकेट कर रही है budget को। इसके बाद डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर जो है हमारा बीच में तो बढ़ा था लेकिन अब वापस से कम हो रहा है। तो ये सारी चीज़ें कुल मिला के यहाँ पे क्या बताया हुआ है कि ये बेसिकली इकोनॉमिक क्राइसिस की तरफ हम बढ़ रहे हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि हम यहाँ पे कोई भी स्ट्रक्चरल चेंज नहीं ला रहे हमारे देश में, ठीक है, कोई स्ट्रक्चरल चेंज नहीं ला रहे, और यहाँ पे हम ये नहीं समझ पा रहे कि ये जो स्लो डाउन हो रहा है इसमें हमको कंजप्शन डिमांड को बढ़ाने की जरूरत है, उल्टा हम उसको कम करने की तरफ बढ़ रहे हैं, ठीक है। तो कुल मिला के यही सारी चीज़ें इस आर्टिकल में बताई हुई है। आप लोग एक बार इस आर्टिकल को ज़रूर पढ़ना, जो मैंने आपको सारी चीज़ें बताई ना वही चीज़ें यहाँ पे एक्सप्लेन की गई है। ऑलराइट, सो, अ, ये आर्टिकल हमारा था। आगे बात करते हैं एथिक्स डोज की। तो एथिक्स में हमारा आज का जो एथिक्स है इसमें हम पहले सबसे पहले एथिक्स को ही डिस्कस करें कि एथिक्स की डेफिनेशन क्या होनी चाहिए। Ethics is a branch of philosophy that involves systematic study of human actions from the point of view of rightfulness or wrongfulness. तो जब आप किसी भी एक्शन को इस स्थिति से, इस माइंडसेट से पढ़ते हो, इस पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हो कि क्या ये सही है, राइट है या रॉन्ग है, तो जब आप किसी एक्शन को राइटफुलनेस या रॉन्गफुलनेस के पैमाने पे तोलते हुए ये समझते हो कि किस तरह से हमको ह्यूमन एक्शंस करने चाहिए, जब आप ह्यूमन एक्शंस की सिस्टमैटिक स्टडी करते हो इस पैमाने पे, तब उसको बोलते हैं हम एथिक्स। तो ethics is basically a set of standards that a society places on itself and which helps guide behavior, choices and actions. तो जो जब सोसाइटी खुद कुछ ऐसे नॉर्म्स रखती है, कुछ ऐसे वैल्यूज रखती है जो आपको बताती हैं, एक इंडिविजुअल को बताती है कि ये एक्शन आप करते हो तो वो सही है या गलत है, और इसी के हिसाब से आपका बिहेवियर टर्न आउट होता है। फॉर एग्जाम्पल, आप मान लो कि आपने अगर किसी आपसे गलती से कोई चींटी भी मर गई, ठीक है, आपसे गलती से किसी चींटी का मर्डर हो गया, ठीक है, तो आपको उसका भी गिल्ट फील होता है। क्यों? क्योंकि आपकी सोसाइटी ने आपको सिखाया है कि किसी को भी किल करना, किसी का भी मर्डर करना is not a good thing, ठीक है। हाँ, गलती से हो गया तो आप वो गिल्ट थोड़ी देर में भूल जाओगे, लेकिन अगर आपने जानबूझ के किया है तो ये गिल्ट आपके दिमाग में रहेगा। किसी ह्यूमन का मर्डर करना तो बिल्कुल ही गलत हो गया, ठीक है। क्यों गलत हो गया? क्योंकि सोसाइटी ने आपको बताया है कि ये अगर आप कर रहे हो तो ये बहुत ज़्यादा गलत चीज़ है। ये सोसाइटी ने एक स्टैंडर्ड सेट किया है आपके ऊपर जो कि आपके बिहेवियर को यहाँ पे ड्राइव करता है। अगर आपको पता चलता है कि ये कोई पर्सन जो मर्डरर है, आपका उसकी तरफ बिहेवियर बिल्कुल बदल जाएगा, आपकी चॉइसेस, आपके एक्शंस बदल जाएंगे। तो ये जो चीज़ें हैं ना, ये हमारे एथिक्स को समझाती हैं, एथिक्स को, अ, बेसिकली डिराइव करवाती हैं। तो सोसाइटी यहाँ पे जो है मेजर ड्राइविंग फोर्स है। ऐसे ही आप भी अपना एग्जाम्पल मुझे देना कि आपको क्या लगता है आपका कौन सा एक एथिक्स है जिसके बेसिस पे आपका बिहेवियर जो है वो टर्न आउट हुआ है, बिहेवियर आपका चेंज होता है, कौन से ऐसे एथिक्स हैं जो आप फॉलो करते हो। ठीक है, ये comment सेक्शन में आप मुझे बताना। कल हम इसके डायमेंशन स्टडी करेंगे, एक एक डायमेंशन को एक एक बार लेंगे कि मेटा एथिक्स क्या होता है, प्रिस्क्रिप्टिव एथिक्स क्या होता है, डिस्क्रिप्टिव एथिक्स क्या होता है, अप्लाइड एथिक्स क्या होता है। एक एक लेक्चर में हम इस छोटे छोटे टर्म्स को यहाँ पर डिस्कस करेंगे। So that was all for today. Thank you for watching. Have a very good day.